Welcome to my channel SK knowledge class. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्लास टेंथ का सवाल रेखाखंड वाला, जिसमें कि करा है मध्य बिंदु ज्ञात करने। करा बिंदुओं ए -2, 8 एवं बी -6, -4 को मिलाने वाली रेखाखंड का मध्य बिंदु है, यानी कि मध्य बिंदु ज्ञात करना है, ठीक ना। देखिए दिया क्या है, बिंदु ए में दिया है हमें -2, 8, उसके बाद बिंदु बी हमें दिया है -6, -4, ठीक है ना। ये होता है एक्स, ये होता है वाई, ये होता है एक्स, ये होता है वाई। दो बिंदु है तो इसको एक्स वन मानेंगे, इसको मानेंगे वाई वन, इसको एक्स टू, इसको वाई टू। तो एक्स वन आपका क्या हो जाएगा -2, उसके बाद एक्स टू, एक्स टू क्या हो जाएगा, ये एक्स वन ये एक्स टू -6, उसके बाद वाई वन, वाई वन आपका 8 हो जाएगा और वाई टू आपका हो जाएगा -4, ठीक ना। ये एक्स होता है, ये वाई होता है, तो दो बिंदु है इसीलिए इसको वाई वन माने, इसको वाई टू माने, इसको एक्स वन माने, इसको एक्स टू माने, ठीक है ना। अब मध्य बिंदु का सूत्र होता है, मध्य बिंदु, मध्य बिंदु बराबर सूत्र होता है X one plus X two बटे दो comma Y one plus Y two बटे दो, यही सूत्र होता है। अब देखिए X one plus X two, X one कितना है दो plus X two, X two कितना है -6 बटे दो comma Y one plus Y two, Y one है 8 plus Y two, Y two है -4 बटे दो, ठीक। अब देखिए अभी हो जाएगा -2 प्लस माइनस -6 बटे दो कोमा ये 8 और प्लस माइनस -4 बटे दो, ठीक। अब क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस चिन्ह, माइनस का छः दो आठ बटे दो कोमा आठ में से चार घटेगा चार बटे दो, कटाइए तो चार बार में कटेगा, ये दो बार में कितना आ गया, ये माइनस लगले रहेगा -4 कोमा दो, ये आपका आंसर हो गया, ये मध्य बिंदु ज्ञात हो गया, ठीक ना। मध्य बिंदु अगर कहे निकालने रेखाखंड का तो मध्य बिंदु का सूत्र यही है, इसी सूत्र को आप लोग रट लीजिएगा, ठीक ना, याद कर लीजिएगा, आसानी से निकल जाएगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा कॉल कर लीजिए।